हेलो मेरी प्यारी प्यारी वाईडी फैमिली, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। और जैसा कि आप देख रहे हैं, आज मैं चांदनी प्लांट के साथ आई हूँ, जिसे रात रानी भी कहते हैं, तगार वृक्ष या तगार प्लांट भी कहते हैं। तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं। फ़िलहाल जो आप देख रहे हैं ये इसका नॉर्मल वैरायटी है, इसके हाइब्रिड वैरायटी भी आते हैं और हाइब्रिड में भी अलग अलग टाइप्स के आते हैं। कुछ के लीव्स बहुत ही छोटे छोटे होते हैं जो स्पेशली यूज़ होता है हेज क्रिएट करने के लिए कंपाउंड्स में, कैंपस में, प्लेग्राउंड में, स्कूल के कैंपस में और बहुत सारे ऐसी जगह पे जहाँ पे जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं, जो ऑफिसेज़ हैं, तो वहाँ पे एक तरह का हेज क्रिएट करने के लिए जो इसके ड्वार्फ वैरायटी होती है उसका इस्तेमाल होता है। और नॉर्मल प्लांट्स में क्या होता है, जनरली इसके साइज़ थोड़े बड़े होते हैं और ड्वार्फ प्लांट्स जो होते हैं उसके साइज़ लेंथ कम होता है, बट वो बिल्कुल कटिंग करके आप प्रॉपर प्रूनिंग से उसे आप हेज क्रिएट कर सकते हैं और काफ़ी वो भी फ्लावरिंग करता है। फ्लावर के साइज़ में अगर मैं बोलूँ तो ज़्यादा कुछ डिफरेंस होता नहीं है, बट यही है कि वो कम स्पेस में मैनेज हो जाता है ड्वार्फ प्लांट, बट ये जो नॉर्मल प्लांट्स होता है इसे थोड़ा स्पेस चाहिए। अगर आप इसे गमले में प्लेस करते हैं तो इसके लिए बड़ा सा गमला सेलेक्ट कीजिएगा, और अगर आप इसे ज़मीन पे प्लेस करें तो बहुत ही अच्छी बात है। ये देख रहे हैं कितना हेवी फ्लावरिंग कर रहा है, पूरे नीचे फ्लावर्स ही बिखरे हुए हैं। एवरी डे ये अपने जब पीक सीज़न में होता है, क्योंकि ये फ्लावरिंग समर सीज़न में करता है तो पूरे सीज़न ये इतना फ्लावर्स देता है कि मतलब आप कलेक्ट कर करके थक जाओगे। तो चलिए अब बात करते हैं इसके केयर की, इस प्लांट को आप कैसे केयर कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको बता चुकी हूँ इसके बहुत सारे वैरायटीज़ हैं, आप वीडियो में देख सकते हैं। कुछ बिल्कुल एक्सट्रीम ड्वार्फ वैरायटी है, कुछ थोड़ा सा मतलब नॉर्मल टाइप दिखेगा बट वो भी ड्वार्फ वैरायटी है। और बिल्कुल जो नॉर्मल वैरायटी है जो आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये थोड़ा ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करता है, बट इसकी अपनी स्पेशलिटी है। ये एक तरह का औषधीय प्लांट है, इसके हर ब्रांचेस का, इसके लीफ का एक अपना मेडिकल यूज़ है जो आप फ़िलहाल तो मैं इस वीडियो में नहीं आपको बताऊंगी। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले इसकी केयर के बारे में। अगर आप नॉर्मल प्लांट लगाते हैं तो इसे बड़े साइज़ का गमला चाहिए, छोटा सा प्लांट है तो आप इसे छोटे गमले में भी एडजस्ट कर सकते हैं, लगा सकते हैं। और अगर नीचे ग्राउंड में लगा रहे हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। अगर मैं लोकेशन की बात करूँ तो इसे सनी लोकेशन चाहिए जहाँ पे पूरे दिन भर की धूप आती हो, क्योंकि ये समर फ्लावरिंग प्लांट है तो इसे पूरे दिन भर की धूप चाहिए। साथ ही साथ वाटरिंग की अगर मैं बात करूँ तो अगर आपका टॉप इंच जो है, टॉप लेयर जो है गमले का या नीचे मिट्टी का सूखा लगे तभी आप पानी डालें, बहुत ज़्यादा ना डालें, बहुत कम ना डालें, क्योंकि ये समर फ्लावरिंग प्लांट है। समर जो एक्सट्रीम समर होती है उसमें काफ़ी ज़्यादा हीट होती है, तो पानी आप एटलीस्ट दिन में दो बार उस वक्त ज़रूर डालें, क्योंकि एक ही दिन में पूरी मिट्टी सूख जाती है और पौधे झुलस जाते हैं अगर आप रेगुलर पानी नहीं डालते हैं तो। तो इस बात का आप ध्यान रखें। अगर आप गमले में प्लेस किए हुए हैं तो इसके ड्रेनेज का आप खास ख्याल रखें कि पानी जमने नहीं चाहिए एक्स्ट्रा वाटर, नहीं तो वाटर लॉगिंग की वजह से जड़ें गल जाएगी और प्लांट ठीक से ग्रो नहीं कर पाएगा। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। चलिए बात करते हैं आप इसके सॉइल कॉम्पोजिशन की। सॉइल इसके सिर्फ आपको कोई भी गार्डन सॉइल उठा लीजिए, आप फिफ्टी परसेंट उठा लीजिए। इसके अलावा आप वर्मी कंपोस्ट, इसके अलावा काउडंग मैन्योर इसके लिए एकदम परफेक्ट है, काफ़ी है। आप चाहे तो नीम की खली इसमें मिक्स कर सकते हैं ताकि एंटी फंगल वो काम करेगा। आपके जो प्लांट की जड़ें हैं उनमें किसी भी तरह का फंगल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं लगेगा। इसके लिए आप नीम की खली मिला सकते हैं या उसके अलावा आप राख भी मिक्स कर सकते हैं अगर वो नहीं है आपके पास तो। अगर राख भी नहीं है तो आप दालचीनी पाउडर एक एक चम्मच मिक्स कर सकते हैं या एक चम्मच हल्दी पाउडर मिक्स कर सकते हैं जब भी आप सॉइल कॉम्पोजिशन रेडी कर रहे हैं तो। तो फिफ्टी परसेंट आपका गार्डन सॉइल हो गया। इसके अलावा फिर आप थर्टी परसेंट या ट्वेंटी परसेंट आप ये ले लीजिए वर्मी कंपोस्ट और आपका काउडंग मैंने। और इसके बाद अगर आप चाहें तो आप नीम की खली या राख या हल्दी पाउडर, दालचीनी पाउडर आप मिक्स कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं अब इसके प्रोपगेशन की। प्रोपगेशन मतलब एक प्लांट से दूसरे प्लांट आप कैसे रेडी कर सकते हैं। इसके सीड्स भी आते हैं, इसके नन्हे नन्हे प्लांट्स भी आते हैं, नॉर्मल हाइब्रिड दोनों वैरायटी के, जो आप नर्सरी से ईजिली ले सकते हैं या ऑनलाइन मंगवा सकते हैं। इसके अलावा आप इसे कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं, एक नया प्लांट रेडी कर सकते हैं। पर सकते हैं कटिंग करके आप इसे सेमी शेड जैसे एरिया में दो हफ्ते के लिए छोड़ दें। प्रॉपर मिट्टी में, मिट्टी बहुत ही लाइट होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा ये गुई टेक्सचर का नहीं होना चाहिए। मिट्टी मतलब मिट्टी में सैंड ज़्यादा होने चाहिए या कुकपीट मिक्स होने चाहिए, तो इससे क्या होगा ना, जड़ें अच्छे से ग्रो कर पाएंगी। तो ये हो गई कटिंग से आप लगा सकते हैं ईजिली। जैसे दो तीन हफ्ते में आपको नए नए ब्रांचेस दिखने लगेंगे, जड़ें दिखने लगेंगे। एटलीस्ट एक हफ्ता, एक हफ्ता नहीं सॉरी, एक महीने तक आप वेट कीजिए, क्योंकि ऊपर से आपको लगता है कि नए नए ब्रांचेस आ रहे हैं, लेकिन नीचे से जड़ें जो है उसको डेवलप होने में एटलीस्ट एक से दो महीने का टाइम लगता है। तो हड़बड़ी में आप उस स्टेम को निकालिएगा मत, एक दो महीने आप वेट कीजिएगा, सेमी शेड में रखिएगा। जब देखिएगा ऊपर से प्रॉपर ब्रांचेस आ रहे हैं, नीचे रूट्स भी डेवलप हो चुका है, तभी उसे बड़े गमले में आप शिफ्ट कीजिएगा। चलिए बात करते हैं अब इस पेस्ट एंड कंट्रोल की। इसमें जनरली किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन नहीं लगता है। अगर लग भी जाता है तो क्योंकि ये प्लांट बहुत ही यूज़फुल है, तो आप इसमें चाहे तो चिली गार्लिक का एक पेस्ट बिल्कुल बना सकते हैं, रेडी कर सकते हैं। एक चम्मच आप कोई भी गार्लिक और चिली ले लीजिए, हरी मिर्च, उसे पीस करके, बारीक पीस करके एक चम्मच एक लीटर पानी में मिक्स करके उसे आप स्प्रे कर दीजिए प्लांट्स पे। तो क्योंकि वो एक तरह का हर्बल है तो आपके प्लांट को कोई नुकसान नहीं करेगा और जर्म्स भी कंट्रोल हो जाएंगे, मर जाएंगे और आपके लिए बहुत ही ये फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि इस पत्ते का भी हम यूज़ करते हैं अदर बेनिफिट्स के लिए। चाहे तो नीम वाटर का भी स्प्रे कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं अब, अगर आपको इस प्लांट से ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर्स चाहिए तो उसका एक सीक्रेट मेरे पास है। अगर आप वो उपाय करते हैं तो प्लांट्स काफ़ी ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा और दिखने में काफ़ी खूबसूरत लगेगा आपका गार्डन। वो यही है कि आप फर्मेंटेड मस्टर्ड खली जो होती है उसका पानी आप डालिए तो बहुत ज़्यादा ये हेवी फ्लावरिंग करेगा। उसका क्या उपाय है, एक चम्मच आप सरसों की खली ले लीजिए, मार्केट में ईजिली आपको अवेलेबल हो जाएगा नर्सरी में या ऑनलाइन। एक चम्मच खली ले लीजिए और एक लीटर पानी में डाल के मिक्स करके वो छोड़ दीजिए। एक हफ्ते बाद उस फर्मेंटेड वाटर को आप गमले में डालिए, बहुत ज़्यादा फ्लावर्स आएंगे। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, क्योंकि ये समर फ्लावरिंग प्लांट है तो महीने में एक ही बार ये आप उपाय करें। ज़्यादा डालेंगे तो तासीर ज़्यादा होगी मिट्टी की, प्लांट्स ख़राब भी हो सकते हैं। अपने प्लांट को बिल्कुल बुशी बनाने के लिए और ज़्यादा फ्लावर्स पाने के लिए आप टिप से कटिंग करें। मैच्योर जो स्टेम लगेगा आपको उसे टिप से कटिंग करें तो बहुत सारे नए नए ब्रांचेस आएंगे। और जब भी आप नर्सरी से प्लांट सेलेक्ट करते हैं तो बिल्कुल हेल्दी, फिट और ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांचेस वाले प्लांट सेलेक्ट करें तो ज़्यादा अच्छा होगा।